हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग अपने किसी आर्टिकल से या फिर अपने हमें असाइनमेंट्स वगैरह लिखने को मिलते हैं, या फिर हम कोई ब्लॉग लिखते हैं अपना, या फिर कोई वेबसाइट बना रहे होते हैं। एंड अगर हम किसी और का कंटेंट कहीं से कॉपी करके एंड अपने ब्लॉग या फिर असाइनमेंट्स में ऐड करते हैं तो वो एक तरह से प्लेगराइज्ड हो जाता है कंटेंट। एक्चुअली में वो हमें तो लगता है कि वो हमारा कंटेंट है, बट वो होता नहीं है। जब हम इंटरनेट पर चेक करेंगे प्लेगरिज्म उसका, तो वो फिर पकड़ा जाता है कि ये कहीं से कॉपी किया हुआ है। तो मैं भी आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ कि कैसे प्लैग पकड़ा जाता है। तो ये मैं यहाँ पे एक फ्री टूल का यूज़ करने वाला हूँ। ये एक वेबसाइट है smallseotools.com। तो इस पर जब हम जाएंगे एंड मैंने यहाँ से कंटेंट ये वाला कॉपी किया है, आप देख सकते हो। ये एक आर्टिकल है इंडिया के ऊपर एंड यहाँ से मैंने ये कंटेंट कॉपी किया है। एंड let suppose कि मैं इसे अपने नोट्स में ऐड कर लिया मैंने, एंड मैं दूसरों को दिखाऊंगा कि ये मेरा कंटेंट है, बट ऐसा होता नहीं है। अगर वो चेक हो जाए, मतलब अगर वो चेक किया जाए तो वो एक तरह से प्लेगराइज कंटेंट दिखेगा। एंड अब हम देख लेते हैं कि ये प्लेगराइज्ड है या नहीं। तो यहाँ पे पेस्ट कर दिया मैंने। ये इस वेबसाइट पर आ जाएंगे हम लोग, smallseotools.com, and उसके बाद यहाँ पे आके हम चेक कर लेंगे। तो मैं यहाँ इसे चेक करता हूँ, ये कैप्चा फिल कर लेंगे। उसके बाद नीचे में चेक प्लेगरिज्म पे क्लिक कर देंगे। तो अब देख लो यहाँ पे ये प्लेगराइज दिखा रहा है 100%, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो अब इसे कैसे हटाना है एंड इसे कैसे हम यूज़ कर सकते हैं अपने ब्लॉग में या फिर वेबसाइट में या फिर अपने आर्टिकल में कहीं भी, या असाइनमेंट्स वगैरह लिखते हैं तो उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे आप लोग देख लो ये 100% प्लेगराइज्ड दिखा रहा है, बट अब इसे हटाना है तो उसके लिए ये वाला वेबसाइट जो है ये परफेक्ट है, quillbot.com। इस वेबसाइट पे आपको आना है एंड यहाँ आके अपने कंटेंट को यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। मैंने कॉपी किया है ऑलरेडी, मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ एंड इसे रिफ्रेश कर देंगे। तो ये क्या करता है कि कहीं कहीं जो भी वर्ड्स होंगे उनके सिनोनिम्स ऐड कर देता है, या फिर सेंटेंस को एक्टिव वॉइस या फिर पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करके एंड हमें दिखाता है। तो एक्चुअली होता यह है कि हमारे वर्ड्स या फिर सेंटेंस चेंज हो जाते हैं, बट उनका मीनिंग जो होता है वो सेम ही रह जाता है। तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कंटेंट पेस्ट कर देने के बाद यहाँ फ्रेज पे क्लिक कर लेना है एंड ये आप मेक श्योर कि ये आपका 400 कैरेक्टर ही हो, उससे ज़्यादा नहीं ले पाता एक बार में।
तो यहाँ पे कर दिया इसने, आप एक बार पढ़ सकते हो इसको एंड इसको भी पढ़ लेना। मैंने बहुत सारा किया हुआ है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है, मीनिंग सेम ही होता है। तो अब मैं इसे यहाँ से कॉपी करके एंड इसका प्लेगरिज्म चेक करता हूँ अब क्या होता है। तो मैं यहाँ इस पर क्लिक करके इस बटन पे कॉपी कर लूँगा। उसके बाद फिर यहाँ पे आके हम प्लैग इसका चेक कर लेते हैं। यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा मैं, I am not a robot, check plagiarism. तो अब देख लो आप यहाँ पे ये 100% यूनिक दिखा रहा है एंड सारा कंटेंट जो दिखा रहा है वो यूनिक है। तो अब हम यहाँ से इसे लेके कॉपी करके एंड इसको अपने जहाँ यूज़ करना है वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।